आप सबका दोनों हाथ जोड़के पणाम करता हूं और स्वागत करता हूं ऐसे अजविती सेनानी जिनके कारण ये दुनिया का सबसे बड़ा लोगतंत्र जिवी थी आप उसके हगदार हो जिसके लिए प्रमात्मा का आसिरवाद उपर से भगवान किसी देश को देरा तो सबसे पहले भारत को देरा है जिनके कारण से ये कारागरा से आने के बाद भी लोगतंत्र का इतना उजवल इतिहास लिखा गया है जिसमें आज ये सवस्वी प्रधान मंत्री अभिनंदन करें मानि नरेन मोदी जी का जिनके नेत्रतुमें दुनिया हमारे लोगतंत्र को गोरानवीद कर रही है मैं आज समंच पर अभी अभी अध्यक जी ने बहुत सुंद्र भात्बन दिया हमारे माने केयला जी सोनी अभी रणंदन करें माने केयलांश जी का जो राजसवा के मानी संसद है और पूर्व राष्टि-अध्यक्ष्म तो पुर्वु शांसर्द और हमारे अपने वरिष्ट नेता जिल्ने पूरा जीवन संगकार के लिए राष्टकार के लिए दिया पुर्व सांसर्द हमारे बहुत सरा अधायत का निर्वन किये स्रिमान मेगराजी जैन साब आपका वदन है अभिनान दन है हमारे एक और वरिष्ट प्रचारक माननी माखन सिंग जी भाई साथ आपका भी बंदर अभिनंदन तरह ताली वाली बजाते रहों मज़ा नहीं आ रहा जरा अच्छे से मैं नाम बदाओं आप अपना अभिनंदन करें माननी विक्रम अर्मा जी नेता प्रतिपक्ष मंत्री भारत सरकार के मंत्री बहुत सारे दाहित का आप निर्वन कर चुके मानिन सुरेशी जैस्पांडे भाहसे आपका भी समादर नहीं आप दोनों का अभिनंदन किया मैं आप थो बहुत सह सुरिकरान जी महित अब्रतित फ़क्रम हैけれं आपके उड़्जा अलग एक आभा विखेरते हैं मैं आपका वंदन करता हूँ अभिनंदन करता हूँ मानने असुप पांडे जी पूर्वत्यक्ष एमपीपीएससी और माननी मद्धिभरत के आप संचालक भी माननी संचालक जी आपका विनंदन माननी अजय विश्णोई जी पूर्मंत्री वर्तमान वरिष्ण विदायक अजय विश्णोई जी तुलसी राम सिलावड जी यह नहीं मालूम ता तुलसी विया हमको लेकिन यह आपका वी बंदन अभिनंदन है आपकी मिशाबंदी के समेंच पर विलाजमान है तपन जी आपकी तो आभाई अलग है होसा अद्यक्स है राश्ट्री कोशा अद्यक्रमिश्ण सवाण धि कैसे मांनी जाक्षिवायल वर्त रहे मनी भृत चत्रुवदी मानी अमाररे रामकेश्य बूश्माविजी जी मुरूपुरमंत्री और अभी भी आप आयोग के अथ्यक्स है मानी मदन बासम जी आपका व देखो रसी जल गई बट नहीं गया है हम सब जानते के पूरे तोर पे मेरे पूर वक्ताओं ने सारी बात कर दी और आपातकाल को लेके दुनिया जानती कांग्रेस की भूमिकां कांग्रेस के लोगों का वहवार इंद्रा गांधी का उस समय का आचरण और जैसे मैंने प्रारम में बात छिड़ी कि आज नरेंद्र मोदी जी की सरकार दुनिया में भारत को गोरांधित कर रही तीसरी बात तो इसमें सबसे बड़ा योगदान किनका इसमें आपका योगदान है सबसे बड़ा जिरोंने वह आपात काल के काले काल के प्रश्टों को मिटा करके सच्चे अर्थमें लोगतंत्र को पुनर स्थापित कर दिया हम केवल कलपना करें कि वो 75 का आपात काल कोई कारण से आपक पाकिस्तान की हमारी दोनों की एक जैसी हिस्त्री है दोनों अंग्रेजों के चंगुल से तो आजाद हुए लेकिन काल के प्रवा में महां लोगतंत्र की हत्या हो गई यो जो जो भी हुआ और आज पाकिस्तान किस मोर्चे पे किस मोहने पे आके ख़़ा है महां के अंदर के आवाजे क्या आ रही लेकिन उसके उल्टे आपके इस संगर्ष के कारण से सारी की सारी विवस्था सू विवस्था में बदली दुनिया की सबसे अनुसासित ओज गर्व से आज हमारे साथ खड़िये जोड़ारा में जन्जन करो आपने लोगतंतर को गुरान मत करने वाले सभी ससस्तर वलों के लिए जन्हों ने इस लोगतंतर के अंदर आपके संगर्ष का सम्मान किया आपके अपने संगर्सों के बल्बूते पे दुबारा चुमा हुआ और सत्ता का हस्तांतरन कितनी सरलता से हो जाता है ये सत्ता का हस्तांतरन सरलता से करने में सबसे बड़ी ताकब अगर है तो ये हमारे उस समय लोगतंतर के संगर्स की है दुनिया भी जानती है अरे यही तो कारण है आज दुनिया का सबसे बड़ा लोगतंत्र अपने अनुसुचित जाती की बहन को राष्टपती जैसे पदपे देख करके गोरानवित होता है यह सबसे बड़ा कारण है तो यह हमारे उस संगर्षके से कई उधारन भरपने अभी अभी आपको जानकरी बता दूं कि मैं जहां से आ रहा हुआ निर्वाचन चल रहा था और निर्वाचन में यही नाटक आप भी समझते हो जो मैंने मुहावरा बोला वही वाला हिसाब है कि इंडिये के सामने एक घमंडिया गडबंदन बना और घमंडिया गडबंदन ने अपना नाटक कर पुरा के एंगें प्रकारेंड सारी ताकत लगा लिए और यह भी हमारा सोभा के हैं कि आज इंडिये की ताकत के बरोसे यससरी प्रदान मंत्री तीसरी बार प्रदान मंत्री बने तब उनको रोज नाटक करना नाटक के प्रकार भी कैसे कैसे हैं अभी बी के चलते हैं हमारे इपने राजगण के चुनाओं में उनका हम 400 प्रत्यासी खड़ेंगे खड़े करेंगे अब 400 तो मिले नहीं तो भलकु की बात करते हुआ लेकिन अब चुनाओं आपने सबने जिस्दन से 29 का 29 जिताया मैं आपका स्वागत करता विननन करता यह आप सब की देने आप सबकी पुन्डे सरकार अपना काम करती लेकिन घर घर में घुश करके एराश्टबादी विचार को फैलाने का काम जो आप सबके मात्यम से हुआ है यह उसकी भूमिका है और सरकार के अंदर जैसा कहा गया है कि हम और आप काम कर रहें लेकिन मैं भी लोकसवा की निर्वाचितों के पहला भाषन दिया उन्हें लोकतंतर सेनानियों के उस समय के संगर्स को याद किया कि यह उनकी देने ये उनका नमने उनका संहान है और जैसा होता है जैसे ही वो बोले कि वो सारे के सारे मेधान छोड़के भागने लगें क्योंकि उनको पसंद न तम था न आज वो जो एक दुरभागी के साथ होना तो ये चाहिए काल के प्रवाद इतने प्रमान बिल गए कि यहां कांगरेस में गलती की थी और कांगरेस के इस समय के घटवंदन में भी वो सारे लोग भी मिले हैं जो उसमय अपातकाल में बनती हैं लेकिन स्वार्थ की दोस्ती क्या होती ये उसका उधारन है चोर-चोर मोसरे भाई किसको गेते हैं ये उसका उधारन है वो बिहार के लोग जो उनके साथ खड़े हैं वो भी तो जेल के सिखंजे में थे वो सारे के सारे लोग लेकिन अपने स्वार्थ के कारण से करने का और जे प्रकाश नाराण जी का वो नेत्रत्म और हम सब तो वह भाग्य साली ऐसी कोई दुनिया के अंदर मिसाल नहीं मिलेगी इतना अच्छा अनुसासित अपना संग्ठन भारती जनसंग उसकी कुर्बानी देखो जिनने अपने इस लोकतंद्र के लिए लोक केते हम बहुत जित्ती हैं बहुत कटर हैं बदलते नहीं हैं लेकिन हम तो वहां तक बदलते के अपनी पार्टी का ही विली नी करण कर दिया जन्संग को हमने समाप्त कर दिया केवल लोगतंत्र के कारण से ये गोरोसाली पक्ष भी हमारे सामने और जैसे कहा गया कि कमल का दल पानी में जाए या बाहर आए उस पे पानी का असर नहीं हो हम ने भलाई भी लिनी करन कर दिया लेकिन जिन मुद्धों को लेकर हम लड़े थे जिन विश्यों को लेकर हम आगे बढ़े थे उनके साथ भी रहे तब भी उनके खिलाब रहे तब भी या उसके बाद भी आज तक भारती जन्ता पर्टी बन करके जिन जिन मुट्वों को लेकर हमने राजनीतिक यात्रा की थी सरकारे बनाने के बाद हमारा सबना क्या होना चाहिए तो एक बार फिर अब बिलंदर करें मानिक नरेंद मोदी जी का जिनके सामने आप सब लोगतंत्र सेनानियों ने जो लंबा संगर्स किया था वो परिणाम हमारे सामने आ रहे हैं वो सारे के सारे धारा थीन सो सत्तर तीन तलाक, सुसासन, सुचीता, लोगतंत्र के अंदर हमारा आचरंड जो वेहवार, कितने प्रकार से बात करें किसी भी इतने बड़े देश के, इतनी विवित्वावाले देश के सामने दस साल के अउदी बहुत छोटी सी होती कोई हिसाब में लगाते है उसे लेकिन इतनी छोटी सी अउदी में भी कितने आयावों में काम किया आज हमें इस बात का गर्वा है आपके कारण से दुनिया की सबसे बड़ी सक्षम सेना बनाने का गोरों अगर हासिल हुआ है तो स्रीमान नरेज मुदी जी की सरकार को लेकर हुआ है जिसके कारण से आज हम दुनिया के तीसरे ऐसे देश हो गए जो अपने देश के अंदर तो अपने हितों की रक्षा करते ही है अपने देश की समस्या का समाधान करते ही करते हैं बलकि मोका पड़े तो दुस्मन के बेश में घर में घुज़ करके अपने दुस्मनों को मारने की हम्मत रकते हैं हमको एक बार नहीं दो-दो बार ये खोर उँ हंसिल हुआ है कि हां हमारे देश के अंदर होने वाली चुनोतिय का सक्षमता से सामना करने के लिए हम सबल हुए सक्षम हुए ऐसे एक नहीं कई मुत्ते हैं लेकिन समय की थोड़ी कमी है मुझे बताया गया कि आप सब को निमंत्रन का मामला था तो हमने अपने अधिकारे से कहा कि देखे भाई जिन को बुलाना वह इस सासन की ववस्था के सबसे संवानने राड़ लोग है इसले कोई छूटना नहीं चाहिए सबको संवान बुलाने का अधिकार हमारे आपने उनके इस घर में बुलाना nCs crystalline ये घर मेरा नहीं है ये घर आपका सबका है ये सी एम हाउस हाउस नहीं है वास्टों में ये हमारा लोकतंदर का इस विवस्था का भाग है और सुभाई ग्रूप से इसके बारे में लोकतंदर सिनानी नहीं आएंगे तो कुन आएंगे ये हट तो आपका ही होना चाहिए इसल है मैंने वो तो पढ़ ली है उसको तो सारी मानता ही मानता हूं कुछ छोड़ने वाला नहीं हो जो आपने बात कही है आपने का कि लोगतंत सिनानियों को सरकिट हाउस विसराम ग्रह में 50% की छूट और तीन दिन तक खेरने की छूट दो बिल्कुल हो जाएगी कोई मना नहीं इसने क्या दिख्कत है आपकी दूनिया आपने अधिकार दिया है आपने के वर्तमान में अनेक जीवन्त जीवनगत लोकतंत्र सिनानी तामर पत्र से जए घये तो हमने का शब को देंगे कोई भी छूटा हो आपकी लिस्ट से वेरीफाइ़ कर लेंगे उन्हें सब को तामर पत्र देंगे आपने कहा कि 77 सिनानियों को पत्रकारों के समान लोकतत्र सिनानियों को भी टोलनाकों पे छूड़ दी जाए Бिलकुल दिलुआई जाएगी इस USSR लाख भी को एपना पास बताएगी उसमें आपको ये पात्रता दी जाए आपने कहा कि आईश्मान योजना के तहद बिमारियों के इलाज पर वे के भुक्तान में अधिक बिलम बनी होगा बिलकुल नहीं होगा किसी हालत में समय पे भुक्तान होगा आपकी ये समस्या भी हल करेंगे बलकि एक चीज और जोड़ देता हूं अभी हमारी सरकार ने एक प्रयोग कि प्रयोग ये किया है कि हमारे अपने प्रदेश के अंदर भोगोलिक अभी हर्दा तरफ से नर्सिंपुर तरफ से एक आपको जहन में अगनी कांड हुआ था खटा के और हमको एंबुलेंस से वहां मरीजों को लोगों को निकाल के लाने में भारी दिक्ता ये रास्ता छोट आने की कठना ये सी तो इतना बड़ा भोगोलिक एरिया या कोई भी बीमार हो जाए कोई घटना घट जाए तो तुरंत बड़े हस्पिटल पहुचाने के लिए कोई प्रबंदन नी भगवान के भाकिस हमारे भाकिसे भगवान की दया से बनान चल है पहाड है नदी परवत सब है लेकिन इतनी दूरी को कैसे कबर करें तो बीमारी के अवस्था में आकासमिक रूप से कटना ही में हमने एर एंबुलेंस की अवस्था खड़ी करिये कोई भी कहीं बीमार हो तो आकासमिक रूप से उसको उच्छ जगे पर ला करके योगी प्रकार से इलाज कराए और उसको तुरंत गंभीर चिकितसा अवस्था के अधार पर अगर एर एंबुलेंस की जरुबत पड़ेगी सरकार वो दे करके उसकी भी मदद करने का प्रयाज करेगा आपके प्राण जरूरी है बिमार की इस अवस्था में साधन जरूरी इसके कारण से हमने यह निर्णे अभी हमारा अपना मद्देश गॉइलर से लगा करके रीवा तक का इस पूरे बेल्ट के हंदर हमने एर टेक्सी की सुधा भी चालू की है तो आपको भी 25 परसेंट की छूट सरकार के द्वारा देने की घोटना करेंगे हमें से हरेक का हक है क्यों आना जाना नहीं चाहिए एक आपने बात कही के लोकतंत्र सेनानियों के स्वरगवास के बाद राज की सम्मान के साथ अंकेस्टी होना चाहिए हमारे निशाबंदियों का भी समान लोकतंत्र सेनानियों की तरह उसी दमान के होगा जैसा लोकतंत्र भी आन्तर ने किया जाए बिल्कुल जोड़ा जाएगा स्कूल के हमारे इस पार्टिक्रम में वह इमर्जेंसी का संगर्ष तो इस्मरण रखना ही है ताकि उसके विवित प्रकार के कश्ठों के वीज भी हमारे लोगों ने जीवड़ता के साथ कैसे जगा बनाए यह बहुत बड़ा संगर से मैं आप स अपने मिलकर के जो संगर्ष किया मैं आपको बढ़े देता हूं इसके अलावा आपके अपने परिवार के अंदर भी बच्चे बड़े हो रहा हैं नया व्यवसाय चाहिए कोई काम धंदा चाहिए तो हमने निश्य किया है कि अलग-अलग प्रकार से निवेश के सारे मामलो में जिनको अपने उद्धोग धंदे लगाना है कोई कामकाच करना है जिनको लगूत दोग पुटिद दोग हैवी इंडस्ट्री जो भी काम करना आप सूची बनाकर उनके बच्चों की भी देंगे तो उनकी प्रशिक्षर कराकर यथा यो कि जैसी व्यवस्ता है उनके रो प्रूप से भी संब्द्ध होते हैं तो गलत क्या है जब हम सबके लिए सोचते हैं तो उनके लिए तो सबसे पहले सोचने की जरवत है जो इसके हकदार है तो मेरी अपनी और से एक बार फिर इस पूरे आईजन के प्रति आपके प्रति शुबकामना है और आप सबका यहां मैं इंतियार कर रहा हूं कि आप अलग से भी मुकाम समय का चाहरत है लेकिन मैंने अगला करम बनाया जुले के बाद के जिले जिले की हमारी प्रवास यातरा रहेगी तो उसमें समय के लिए थोड़ा सा आपके लिए भी अलग से रखा जाएगा ताकि आप से सीधी बात हो स इसलिए इसको थोड़ा सा हमने ऐसा योजना बनाई है लेकिन फिर भी इसके अलावा भी आप कोई लिखित सुजाओ लाएं कोई बात कहें तो अपना एशोशन बनावा है एशोशन के मात्यम से भी आपका सदेव स्वागत है अभिनंदन है बोले भारत माता की है भारत मात आज लोगतंत्र सेनारियों के इस सम्मान कारिकम में हम लोगों के बीच मंच में विराजमान छेत्र संचालक आदने स्री पूर्णेंदू सकसेना जी अमारे चत्चिगर सरकार के उप मुख मंत्री स्री अरोन साव जी उप मुख मंत्री स्री विजय सरमा जी स्री केदार कश्यप जी मंत्री स्री दयादास बगहल जी मंत्री स्री ओभी चोधरी जी मंत्री स्री राम रिचार नेताम जी मंत्री स्री लखनलाल देवांगन जी मंत्री डाक्टर टोपलाब वर्मा जी, प्राम संग्चालक, श्री राम प्रताब जी, नाराइन चंदेल जी, भूपेन सवन्नी जी, दिवाकर तिवारी जी, आदने स्री सचीजानन उपासने जी, इस लोगतंत्र सेनानी संग की रास्ति उपाद्या, और इस संग के सभी बदादिकारी गण, और प्रदेश भर से, यहां पर उपस्थित, सभी लोगतंत्र सेनानी गण, उनके परिवार के परिजन, और इस कारकब में उपस्थित सभी सजन्वीन मातरी सक्ति, माताई बहने, भाई और बहनों और बेडिया के मित्रों, सबसे पहले, आप सब लोग दूर दूर से हम लोग के आमंत्रन को स्विकार करते हुई यहां पर बदहरे हैं, आप सब का बहुत बहुत अभी नंदन, बहुत बहुत स्वागत, आप सब को मैं फिरदय से नमस्कार करता हुँ, आप सब लोगों का भिवादन करता हुई, 25 जून को आपात काल के आदगार में काला दिवस मनाते हैं, और कल पूरे देश में काला दिवस मनाएं, आदने राश्टी उपाध्यक स्री सची नानु उपास ने जी के साथ हम लोग विचार किये, कि 25 तारी को तो पूरे देश में अलग अलग जगों में कारकम रहता है, लेकिन एक ऐसा तिथी तय की आजाए, कि पूरे प्रदेश के जो हमारे लोग तंत्रा के सेनानी हैं, बहुत ज़र्ण हम लोग को छोड़के चले भी गए हैं, एकर उनके परिवार के लोग हैं, एक बार उनका दर्शन करने की हमारी बड़ी इच्छा है, तो आदर ने सतिजानन जी ने ये कारकम कायोजन किया, आज ये 26 जून का ये दिन, और मुझे मालूम है, कि आदर ने सतिजानन जी इस कारकम के लिए, आप सभी लोगों को फोन से भी बोल सकते थे या निमंतर काट भेजवा सकते थे, लेकिन स्वयम जगा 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 जाकर सब से मिलकर, आप सब लोगों को अमंतरित किये हैं, और आप सब लोग आये हैं, पना मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं, और आज लोकनायक जैप्रकास नाना जी टेस्मोग सौर्गी लरंग साहई जी, सौर्गी बलीराब कस्यप जी, सौर्गी नरहरी साहई जी सहित सभी लोकनद्र के सेनानी जो आज हमलों के बीच नहीं है उनको मैं सबसब नमन करता हूँ और आज जो यहाँ पर उपस्तित है उनके परिजन और लोकनद्र के सेनानी उनको भी मैं नमन करता हूँ चुकि भोजन भी करना है, समय भी जादा हो रहा है और हमारे पूर्वक्तागान सम भोल चुके हैं इसलिए मुझे लंबा बोलने की आउसकता नहीं है सबको मालूम है कि 25 जून 1972 को इस देश में आपाद का थोपा गया था उस समय की परधानमंत्री स्वर्गी स्रीमती इंद्रा गांधी जिनका लोक सबहा का चुनाओ इलहबाद हाई कोट निरस्ट कर दिया था और परधानमंत्री बने रहने के लालच में उन्होंने उस समय के रास्पति से आपाद काल खुस्चित करवा दिया था और वो आपाद काल उस सोच कर ही मन चीहर जाता है हम लोग तो बच्चे थे लेकिन वो परिवार कैसे कस्ट में रहा हम सब लोगों को मालूम है हमारे परिवार से भी हमारे तावो सोर्गे स्री नहरी परसाथ साही जी वो पिशाबंदी थे उन्ही समयना उजेल काटे और जब 77 में चुना हुआ तो राइगड से सांसद्वे और गुरान जी भाई की सरकार में किंदी राजमंती के रूप में उन्होंने काम किया लेकिन हम अपने बीच में और कई लोग तंत्र सेनानी को देखते थे एक है बालकृष्ण सरमा कुनपूरी थे जिनको लोग दियोकी महराथ के नाम से जादा जानते थे अपने परिवार में इकलोता हो कमाने वाले थे और वो जेल चले के 19 मेना जेल में रहे और वो बताते थे कि उनके जेल चले जाने के बाद उनका परिवार कैसे कस सहा मलब चूलहा जलना मुश्किल हो गया था ऐसे परिवार में वो बताते थे कैसे कैसे कस सहे और जब हम उनके घर में जाते थे तो उनके बेटा बेटी हमेशा उनको उलाहना देते थे कि आपने हम लोग के लिए क्या किया कुछ दुखिये नहीं आज हमेशा उपदेश देते रहते हो इस तरह से उलाहना उनको देते रहते थे उनके बच्चे तो इसे और भी अनेक परिवार होंगे जिनका घर इस एमर्जेंसी के कारण नापाथकाल के कारण बरबाद हो गया लोकतंतर में जो अधिकार होता है वो छील ले गया था मेडिया जगत का अधिकार छील लिया गया था कहते हुए भी चूक लगता है कि कैसे सब को जेल में फूस दिया गया कैसे बरवरता के साथ नस्बंदी हुआ कुमारे लोगों का भी नस्वंदी हो गया कि इस कहते हुए भी सरम लगता है ये मर्जिंसी में इस देश के लोगों के साथ बरबरता हुआ देशाब आप सब लोग जानते हैं और इसके यादगार में हम लोग बच्ची जोनको काला दिवस मनाते हैं और हम धन्यवाद देना चाहेंगे श्री सची जानल रुपास्नेगी को जिन्होंने लोग कंतर सेनानी संग का गठन किया है और जो हमारे प्रदेश में अप ये पुरे राक्च में हो रहा है सब को जोड़ने का एक पर्यास उनका इसकी जितनी प्रसंसा की जाए बहुत कम है और पिछले समय बिन्दावन दोवन में हमको बुलाए थे जितने भी प्रदेश बर के स्वतंतरा संगराम सेनानी थे लोग तंतर के सेनानी थे और उनका एक आग्रह था कि जो पिछले पांच वर्सों में उनका जो समान रासी रोग दिया गया था वो फिर से चालू किया जाए तो उसको हम लोगों ने चालू किया हमारी भरती जंता पाटी की सरकार ने चालू किया और यह कोई बड़ी रासी नहीं है लेकिन एक समान है जिसको आप लोगों की सरकार ने आप लोगों ने आसिरवात देकर हम लोगों को सरकार पर बैठाया तो उसको कर पाने में हम लोग सफल हुए और यहां पर बित्मंत्री जी है तो यह उपिक चोधरी जी उनको हमने कहा क्या पैसा रास्ता निकालिए कि पिछले पांस साल क्या हों कोई कठे एक बार में मिल जाए ताकि थोड़ा एक साथ कोई बड़ी रासी बोजाएगा तो कुछ काम आ जाएगा तो बित्मंत्री जी को भी हम धन्वात देना चाहेंगे उन्होंने रास्ता किकाला और बहुत जल्दी हम लोग पांस साल का इकठे मलब देने में हम लोग सफल हुए और ज्यादा नहीं काते हुए मैं लोगतंतर सेनानी संग बहुत बहुत सुब कामने देता हुँ कि ये संग और बड़ा होता रहे और हर साल इस तरह का कारकम हम लोग करते रहें और पूरे लोगतंतर के सेनानी और उनके जो परीजन है उनको जोड़ के रखने का काम इस संग करता रहे मैं हम लोग के आमत्रन पर दूर दूर से यहां पर आए आप सम लोग का एक बार हिदने से अभी नंदन और स्वागत करते हुए और जितने भी दिवंगत लोगतंतर सेनानी है और वर्तमान में और उनके परीजन है सबको मैं नमन करते हुए अपनी बात समात करता हूँ जये हिं जये भारत जये चतिज़ाए